Hello guys, welcome back to our YouTube channel NM Biology. In this video we are going to talk about Riccia. तो अगर हम बात करें रिक्शिया की तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन की। तो डिवीज़न इसका क्या होता है? ब्रायोफाइटा, क्लास इसकी हिपैटिकॉप्सिडा, ऑर्डर इसका मार्केंशियल, फैमिली इसकी रिक्शिएसी और जीनस कौन सा है? रिक्शिया। अगर हम बात करें ये कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है, डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं हम रिक्शिया के, तो पूरे वर्ल्ड के अंदर इसकी 130 स्पीसीज नॉन है। इंडिया के अंदर ये 33 स्पीसीज इसकी नॉन है, ठीक है। वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है ट्रॉपिकल और टेम्परेट रीजन में। और इसका हैबिटेट कैसा होगा? मॉइस्ट और सैडी प्लेसेस, क्योंकि हम पहले ही वीडियो में, पिछली वीडियो में बात कर चुके हैं कि जो ब्रायोफाइट्स होते हैं वो कहाँ ग्रो करते हैं, डैम प्लेसेस पे, मॉइस्ट प्लेसेस पे, क्योंकि इन्हें वाटर की रिक्वायरमेंट होती है फर्टिलाइजेशन के लिए और इन्हें मॉइस्चर चाहिए होता है ग्रो करने के लिए। अब यहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चन डाले हुए हैं, किस लिए, कि ताकि हम रिक्शा को और ब्रायोफाइट्स को बहुत अच्छे से समझ चुक-, समझ सकें। Question number first, in which of the following groups would you place a plant which produce spore and embryo but lack seed and vascular tissue? Question पे ध्यान दीजिए, मेनली क्या पूछ रहा है, उस प्लांट को हम कौन सी कैटेगरी में डालेंगे जो स्पोर बनाते हैं, एम्ब्रियो बनाते हैं, बट उसके अंदर सीड लैक होते हैं और वेस्कुलर टिश्यू नहीं होता। तो टेरिडोफाइट की बात तो यहाँ वैसे ही गलत होगी, वेस्कुलर टिश्यू यहाँ पर प्रेजेंट होता है। ब्रायोफाइट्स के अंदर वेस्कुलर टिश्यू एब्सेंट होता है। तो इसका आंसर क्या हो गया? ब्रायोफाइट्स, क्योंकि वहाँ पर स्पोर्स तो बनते हैं, एम्ब्रियो भी होता है, बट सीड नहीं होते और वेस्कुलर टिश्यू एब्सेंट होता है। फिर सेकंड क्वेश्चन हमारा आता है, the book Liverwort of Western Himalaya was written by. ये बहुत ज़्यादा मोस्ट फेमस बुक है और ये क्वेश्चन बार बार भी पूछा गया है क्योंकि ये साइंटिस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एस आर कश्यप, शिवराम कश्यप, ये इसे फादर ऑफ इंडियन ब्रायोलॉजी कहा जाता है। ब्रायोलॉजी आप कहेंगे किसे कहेंगे, तो bryology study of bryophytes. Question number third, bryophytes are amphibians because. अब ब्रायोफाइट्स को एम्फीबियंस क्यों कहा है? मैंने पिछली वीडियो में स्लाइड डाली हुई थी कि bryophytes are amphibians of plant kingdom, उसमें भी एक्सप्लेन किया था क्योंकि ये टेरेस्ट्रियल तो है, इनका लैंड हैबिट है, बट ये जब इनका रिप्रोडक्शन होता है, रिप्रोडक्टिव फेज होती है, तो इन्हें वाटर की नीड होती है फर्टिलाइजेशन के लिए। इसके जो गैमेट ट्रांसफ़र होते हैं वो वाटर के थ्रू होते हैं। That's why it's called bryophytes of, sorry, bryophytes are amphibians of plant kingdom. The development of sporophytes from moss gametophyte without sexual fission is called. अब इस क्वेश्चन से पता है दो चीज़ें कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं, एपोगैमी और एपोस्पोरी। ठीक है, तो अगर हम बात करें एपोगैमी क्या होती है और एपोस्पोरी क्या होती है। एपोस्पोरी का मतलब होता है स्पोरोफाइट से गैमेटोफाइट बन रहा। अब स्पोरोफाइट से गैमेटोफाइट हाँ बिल्कुल बनता है, लेकिन स्पोरोफाइट से जब गैमेटोफाइट बनता है तो, तो क्या होता है, रिडक्शन डिवीजन होता है। स्पोरोफाइट क्योंकि टू एन होता है, गैमेटोफाइट हमारा एन होता है, ठीक है। बट स्पोरोफाइट से जब गैमेटोफाइट बिना सॉरी बिना रिडक्शन डिवीजन के बन जाए उसे हम कहेंगे अपोस्पोरी। और एपोगैमी किसे कहेंगे, जब गैमेटोफाइट से स्पोरोफाइट बनता है विदाउट फ्यूजन, ठीक है, दो गैमेट फ्यूज होने चाहिए ना, तभी तो टू एन, अ, स्ट्रक्चर डेवलप होगा, बट ऐसा नहीं हो रहा है, वो गैमेटोफाइट से सीधा स्पोरोफाइट बन रहा है विदाउट फ्यूजन, उसे हमें एपोगैमी कह दिया। तो इसका आंसर क्या हो गया, एपोगैमी, क्योंकि यहाँ पर स्पोरोफाइट बन रहा है गैमेटोफाइट से without sexual fission. Question number fifth is sterile jacket around gametangia is the feature of. Algae के अंदर बात करें ऑप्शन एल्गी, तो एल्गी की बात करें तो यहाँ पर हमें याद रखना चाहिए कि जो सेक्स ऑर्गन था, पहले, अ, भी हम पढ़ चुके हैं, जो सेक्स ऑर्गन है वो यूनिसेलुलर होता है और नॉन जैकेटेड होता है, बट ब्रायोफाइट के अंदर जो सेक्स ऑर्गन होता है मल्टी सेलुलर होता है और जैकेटेड होता है। तो वहाँ पर एक, अ, प्रोटेक्शन की कवरिंग होती है, लेयर होती है। Which among the following is regarded as the father of Indian bryology, तो ये क्वेश्चन भी अभी मैंने बताया था, वो कौन सा है, अ, father of Indian bryology Shivram Kashyap. S R Kashyap is a scientist famous for, किस लिए फेमस है, ब्रायोलॉजी के लिए, फादर है इंडियन ब्रायोलॉजी के। In bryophytes reduction division take place at the time of, ये क्वेश्चन हम बाद में दे, म-, मतलब पढ़ेंगे भी, समझेंगे भी, क्योंकि जब हम ब्रायोफाइट्स की लाइफ साइकिल देखेंगे, Riccia की देखेंगे, और भी स्पीसीज है उनकी देखेंगे, तो हमें पता चलेगा इसकी लाइफ साइकिल में दो फेज आती है, स्पोरोफाइट्स और गैमेटोफाइट, ठीक है। उससे हम देखेंगे उनकी स्पोर फॉर्मेशन कहते हैं, तो सारी चीज़ें देखेंगे, तब हमें पता चलेगा जो ब्रायोफाइट है वहाँ पर रिडक्शन डिवीजन कहाँ होता है, स्पोर फॉर्मेशन के टाइम होता है। In bryophytes the diploid number of chromosome occur in, diploid number कहाँ मिलेंगे, थैलस के अंदर मिलेंगे क्या, नहीं मिलेंगे, क्योंकि गैमेटोफिटिक थैलस है, एन स्ट्रक्चर है। स्पोर्स भी गा-, अ, सॉरी हैप्लॉइड होते हैं। जो न्यूक्लियस होता है गैमेटोफिटिक का, जो गैमेटोफिटिक थैलस है तो न्यूक्लियस भी हैप्लॉइड है, बट जो स्पोर मदर सेल होती है वो क्या होती है, टू एन होती है, वहाँ पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम डिप्लॉयड होते हैं। Which of the following bryophyte is saprophytic in nature. अब हम बात करें ब्रायोफाइट सेप्रोफिटिक, दिमाग में ऐसा कंफ्यूजन आता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, प्लांट है सेप्रोफिटिक कैसे होगा, बट एक्सेप्शन तो हर जगह होता है। ब्रायोफाइट्स टेरिस्टीरियल प्लांट है, ठीक है, लैंड प्लांट है, फोटोसिंथेटिक भी कर, फोटोसिंथेसिस करता है अपना खाना बनाने के लिए, ठीक है, बट क्या होता है इसके अंदर कुछ एक्सेप्शन है। हमारे दो स्पीसीज है, बॉक्सबामिया और क्रिप्टोथैलस, इसके अंदर क्या होता है, क्लोरोफिल एब्सेंट होता है, ये सेप्रोफिटिक होता है नेचर के अंदर, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। In bryophyte the posterior part of archegonium grow to protect the embryo it is. अब ब्रायोफाइट में ये बात करें आर्किगोनियम का जो पोस्टीरियर पार्ट है, अब आप बात करेंगे आर्किगोनियम, आर्किगोनियम क्या होता था, फीमेल सेक्स ऑर्गन, इसका जो पोस्टीरियर पार्ट है, पीछे का पार्ट, पोस्टीरियर पार्ट कौन सा था, याद करो आर्किगोनियम का स्ट्रक्चर, ऊपर कवर सेल थी, फिर नेक कैनाल सेल थी, फिर वेंटर कैनाल सेल थी, फिर वेंटर था जिसके अंदर एग था, ठीक है। तो यहाँ पर ही तो जाइगोट बन रहा था, स्पर्म आ रहा था, एग से फ्यूज होगा, जाइगोट बनेगा, एम्ब्रियो बनेगा, तो ये सारा प्रोसेस वेंटर के अंदर ही तो हो रहा है। तो वेंटर की जो सेल होती है ना, पोस्टीरियर पार्ट है आर्किगोनियम का वेंटर, उसकी सेल जो होती है वो कवरिंग बना लेती है, उसे हम कहते हैं calyptra. Calyptra is the la, uh, sorry, calyptra is the layer of cell that develop from the posterior part of archegonium.
फिर आती है कैलिप्ट्रा कैसे डेवलप होती है, सॉरी कहाँ से डेवलप होती है, तो आंसर अभी मैंने बताया वेंटर ऑफ आर्किगोनियम, क्योंकि पोस्टीरियर पार्ट आर्किगोनियम का कौन सा है भाई, वेंटर ही है। In the evolution of sporophytes in bryophyte, as we move from Riccia to Marchantia to Anthoceros, the share of sporogenous tissue show which trend. अब, अब बात कर रहे हैं जो स्पोरोजिनस टिश्यू है ना, उसका शेयर कैसा ट्रेंड शो करता है, किसमें, जब हम ब्रायोफाइट्स के अंदर Riccia से एंथोसिरोस तक जाते हैं, जैसे जैसे एडवांस लेवल पे जाते हैं तो कैसे स्पोरोजिनस टिश्यू है वो कौन सा ट्रेंड शो करता है, स्लोली डिक्रीज होता है। अब ऐसा आप कहेंगे क्यों होता है, तो चलो हम देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन हम कैसे देंगे थ्योरी ऑफ प्रोग्रेसिव एवोल्यूशन से। Riccia की बात करें तो उसके अंदर जो स्पोरोजिनस टिश्यू था ना, जो कंप्लीट स्पोरोजिनस टिश्यू, वो क्या बना रहा था, स्पोर्स बना रहा था, स्पोर मदर सेल बना रहा था, फिर वहाँ से स्पोर बन रहे थे, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें मार्केंशिया की, एंथोसिरोस की, तो वहाँ पर मैकेनिकल टिश्यू डेवलप होने लग जाते हैं। आगे आप देखेंगे वहाँ पर इलेटर्स बनने लग जाते हैं, बहुत सारी और चीज़ें प्रोटेक्शन के लिए बनाई जाती है, मैकेनिकल टिश्यू डेवलप होने लग जाते हैं। तो वो स्पोरोजिनस टिश्यू से ही तो बन रहे हैं। तो स्पोरोजिनस टिश्यू जो पहले सिर्फ स्पोर बना रहा था, अब उसने क्या किया, इलेटर्स बनाने लग गया, बहुत सारी चीज़ें मैकेनिकल टिश्यू डेवलप करने लग गया। तो इससे क्या हो गया, स्पोर्स का अमाउंट कम हो गया, स्पोर मदर सेल कम बनी, इलेटर्स भी बनने लगे और सारी चीज़ें भी बनने लगी। तो जो स्पोरोजिनस टिश्यू है उसका ट्रेंड क्या हो गया, स्लोली डिक्रीज हो गया। अब आता है इम्पोर्टेंट है ये, अ, स्पीसीज Riccia फ्लूटेंस। क्यों इम्पोर्टेंट है अब Riccia, क्योंकि एक्सेप्शन हर जगह इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। एक्सेप्शन लर्न करना is the most important thing. Riccia fluitans क्या होता है, ये एक एक्वेटिक स्पीसीज है। अभी तो ब्रायोफाइट्स हम टेरेस्ट्रियल की बात कर रहे थे, बट ये क्या होता है, एक्वेटिक स्पीसीज है। इसके अंदर राइजोइड्स नहीं होते, स्केल्स नहीं होते, क्योंकि ये पानी के अंदर होती है, ठीक है। ये मेनली कौन से पानी के अंदर होती है, जो स्लोली फ्लोइंग वाटर होता है, जो धीरे बहता हुआ पानी होता है या रुका हुआ ठहरा हुआ पानी होता है, वहाँ पर होती है ये स्पीसीज, ठीक है। अगर हम Riccia की बात करें उसके थैलस की, तो मेनली क्या है, गैमेटोफिटिक है। ब्रायोफाइट्स में पूरा ब्रायोफाइट ही हमने पढ़ा था उसके जनरल फीचर के बारे में, तो गैमेटोफिटिक मेन प्लांट बॉडी है ना, गैमेटोफिटिक मतलब हैप्लोइड है, ठीक है। इसका थैलस क्या होता है, प्रोस्टेट होता है। प्रोस्टेट कैसा होता है, धरती पे मतलब रेंगने वाला कह देते हैं, देखो अपनी नॉर्मल लैंग्वेज में कह देते हैं रेंगने वाला, जो धरती पर फैलता जाता है, ठीक है। इरेक्ट होता है जो लंबा खड़ा होता जाता है, ठीक है। उसके बाद ये डाइकोटोमसली ब्रांच होते हैं, क्योंकि इसकी जो ब्रांचिंग होती है, देखो ये देखेंगे यहाँ पर आप देखोगे जो डोर्स, सॉरी इसकी जो ब्रांचिंग है कैसे है, डाइकोटोमी शो कर रही है, मतलब देखो बीच में एक कट सा जा रहा है, दो लोब सी शो हो रही है।
यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है, दो लोब से शो हो रही है, तो इसलिए इसे हमने कह दिया डाइकोटोमसली ब्रांच होती है। अब हम बात करें इसके गैमेटोफिटिक जो थैलस है उसकी, तो दो सरफेस होते हैं, डोर्सल और वेंट्रल। डोर्सल सरफेस की बात करें तो इसके अंदर क्या होता है, ये देखिए, ये एपिकल नोच, एक मिनट, ये क्या है, एपिकल नोच है। यहाँ पर क्या होता है, ग्रोइंग पॉइंट होता है, यहाँ से मतलब क्या होता है कि नया प्लांट ग्रो कर सकता है, ग्रोइंग पॉइंट है, ठीक है। अगर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की बात करें तो Riccia के अंदर मिड डोर्सल ग्रूव यहाँ पर देखेंगे ये मिड रिब होती है, ठीक है। फिर इसके बाद आता है यहाँ पर ये आप देख रहे हैं ना ये वाले स्ट्रक्चर, तो ये, ये सॉरी ये वाले गोल गोल से जो ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये क्या है, स्पोरो, स्पोरोफाइट है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं वेंट्रल सरफेस की। वेंट्रल सरफेस के अंदर क्या होता है, नीचे वाला सरफेस, उसके अंदर राइजोइड्स और स्केल है, ठीक है। Riccia के अंदर जो राइजोइड्स है वो क्या होता है, स्मूथ वॉल और ट्यूबरकुलेटेड दोनों तरह के होते हैं, यूनिसेलुलर होता है। और जो Riccia के अंदर स्केल होता है वो मल्टी सेलुलर होता है, वॉयलेट कलर के होते हैं। अगर हम Riccia अपार्ट फ्रॉम Riccia जो स्केल्स होते हैं ना वो दो तरह के होते हैं, लिगुएट और अपेंडिकुलेट। ये सारी बात हम करेंगे, लिगुएट क्या होता है, अपेंडि अपेंडिकुलेट क्या होता है, ठीक है। Riccia के अंदर जो थैलस होता है ना, dorsal upper surface, ventral lower surface, ठीक है। जो डोर्सल सरफेस होता है वहाँ पर क्या होता है, सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, कहाँ पर, मिड डोर्सल ग्रूव के अंदर। जो अभी आपने देखा था ना ये वाला मिड डोर्सल ग्रूव, यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अगर हम राइजोइड्स की बात करते हैं, वेंट्रल सरफेस की बात कर रहे हैं, अब हम Riccia के, तो वहाँ पर क्या है, राइजोइड और स्केल ही है। तो राइजोइड की बात करें तो यूनिसेलुलर होते हैं, अनब्रांच होते हैं, ठीक है। और दूसरा क्या होता है, स्मूथ वॉल्ड होते हैं एंड ट्यूबरकुलेटेड होते हैं। दोनों तरह के राइजोइड, राइजोइड दो तरह के होते हैं, स्मूथ वॉल्ड और ट्यूबरकुलेटेड। दोनों तरह के राइजोइड कहाँ पाए जा रहे हैं, Riccia के अंदर पाए जा रहे हैं। स्मूथ वॉल्ड क्या होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, ठीक है, हाइलिन होते हैं and fine hair like structure होते हैं। जो ट्यूबरकुलेटेड होते हैं ऑल्सो यूनिसेलुलर, वो भी यूनिसेलुलर है, बट उनके अंदर क्या होती है, पैग लाइक इनग्रोथ होती है। अब राइजोइड के फंक्शंस की बात करते हैं। फंक्शन क्या होता है, अब कोई भी रूट लाइक स्ट्रक्चर है ना भाई राइजोइड, तो क्योंकि ब्रायोफाइट के अंदर ट्रू रूट तो आई नहीं, बट राइजोइड आ गए, तो उनका काम क्या होता है, रूट का क्या काम होता है, धरती के अंदर पकड़ बनाती है, ठीक है, यही तो करती है, वाटर अब्जॉर्प्शन करती है, न्यूट्रिएंट अब्जॉर्प्शन करती है। तो इसका भी क्या है, अब्जॉर्प्शन का काम, अब्जॉर्प्शन का काम है एंड फिक्सेशन का काम है।
All species are terrestrial but Riccia fluitans aquatic है, ये बात हम पहले ही जान चुके हैं, ठीक है। अब बात करते हैं स्केल्स की, क्योंकि ये भी वेंट्रल सरफेस पे है। दो तरह के होते हैं, ये भी लिगुलेट एंड अपेंडिकुलेट। बट Riccia के अंदर कौन से होते हैं? लिगुलेट टाइप, राइजोइड तो दोनों तरह वाले थे Riccia के अंदर, स्मूथ भी और ट्यूबरकुलेटेड भी, बट स्केल लिगुलेट टाइप के Riccia के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। ये राइजोइड कैसे थे? यूनिसेलुलर, बट स्केल कैसे होते हैं? मल्टी सेलुलर होते हैं। स्केल का काम क्या होता है? प्रोटेक्शन का काम होता है। जो इनर डेलिकेट सेल होती है ना, उन्हें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। कैसे? शील्डिंग के थ्रू, क्योंकि एक तरीके से एक चीज़ को ढक रहे हैं वो, उन्हें शील्डिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, और उससे प्रोटेक्शन प्रोवाइड होता है। और क्या करते हैं? स्लाइम सिक्रेट करते हैं, जिससे मॉइस्ट रहे सरफेस जो होता है वो मॉइस्ट सरफेस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। लिगुलेट स्केल और अपेंडिकुलेट स्केल में क्या डिफरेंस है ये भी हम जान लेते हैं। जो स्केल होता है ना वॉयलेट कलर का होता है, वॉयलेट कलर ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर एंथोसाइनिन पिगमेंट होते हैं। अब स्केल की बात करते हैं, अपेंडिकुलेट और लिगुलेट कैसे होते हैं। अपेंडिकुलेट क्या होता है? Close to midrib from inner row. जो अपेंडिकुलेट होता है ना, जैसे मिडरिब है, अभी हमने देखा यहाँ पर, यहाँ पर जो हमारी मिडरिब है, ये देखिए जो अंदर वाले स्केल है ना वो आप देखेंगे अपेंडिकुलेट है, और जो बाहर वाले है वो लिगुलेट है, जो मार्जिन की तरफ है, और जो मिडरिब के पास है वो अपेंडिकुलेट है। तो आप यहीं से देख सकते हैं कि साइज में कितना डिफरेंस है। लिगुलेट स्केल जो है वो छोटे हैं और जो अपेंडिकुलेट स्केल है वो बड़े हैं, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है, अपेंडिकुलेट के पास अपेंडेजेस होते हैं, नाम से इंडिकेट कर रहा है। जो लिगुलेट होता है उसके पास कोई अपेंडेजेस नहीं होते। अब हम बात करते हैं Riccia के थैलस की। डोर्सल और वेंट्रल पार्ट बता ही चुके हैं। डोर्सल क्या होता है? फोटोसिंथेटिक और एसिमिलेटरी रीजन होता है। ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर फोटोसिंथेटिक फिलामेंट्स होती है और जो वेंट्रल होता है वो स्टोरेज रीजन होता है। जो एक बार मैं आपको ये दिखाती हूँ डायग्राम, देखिए ये देखिए ये वाला जो है ना, ये वाला पोर्शन, ये वाला हमारा पोर्शन क्या है? डोर्सल सरफेस। और फिर ये हम बात करते हैं ये नीचे वाला पोर्शन हमारा क्या है? वेंट्रल सरफेस, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखेंगे जो डोर्सल सरफेस है उसमें क्या है? फोटोसिंथेटिक फिलामेंट्स है। ये वाली फिलामेंट, ये वाली फिलामेंट देखिए, ये वाली देखिए, ये वाली देखिए, ये सारी क्या है? फोटोसिंथेटिक फिलामेंट है। जो इनकी जो अपर सेल है ना, ये ऊपर वाली जो सबसे ऊपर की सेल है वो अपर एपिडर्मिस, ठीक है। फिर ये फोटोसिंथेटिक फिलामेंट, इनके अंदर क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है ताकि ये फोटोसिंथेसिस कर सके। जो नीचे वाला ये वाला रीजन है ना, इसके अंदर क्या है, आ, ये ये क्लोजली पैक पैरेन्काइमेटस सेल होती है। इसके अंदर क्या होता है, स्टोरेज रीजन कहा जाता है। इसके अंदर आप ये देखेंगे कुछ सेल के अंदर स्टार्च ग्रेन स्टोर है, ठीक है। नीचे वाली जो है ना लोअर एपिडर्मिस है, इसके पास से क्या निकल रहे हैं, स्केल्स, राइजोइड्स वगैरह। तो ये हमारे क्या है, थैलस है Riccia का, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं जो फोटोसिंथेटिक रीजन था, क्लोरेनकाइमेटस सेल है with one cell thickness, vertical row होती है सेल की, इसे हम देख चुके हैं डायग्राम में, फोटोसिंथेटिक फिलामेंट कह दिया उसे, ठीक है। उसके बाद जो क्लोरेनकाइमेटस जो सेल है ना, उनके बीच में एयर चैम्बर प्रेजेंट है, एयर कैनाल्स, उसे हमने क्या कह दिया, एयर क्लेफ्ट कह दिया। ये वाला जो स्पेस है ना, ये वाला, इसे हमने कह दिया, क्योंकि यहाँ से क्या हो रहा है, एनवायरनमेंट के साथ कांटेक्ट में आ रहा है ना, एनवायरनमेंट के साथ कांटेक्ट में आ रहा है, एयर क्लेफ्ट कह देते हैं इसे। फिर इसके बाद हमारा जो है आउटर मोस्ट टर्मिनल सेल जो होती है ना, वो कलरलेस होती है, उसे एपिडर्मिस कहा जाता है। ये देखिए, ये देखिए आउटर मोस्ट सेल है, वो कलरलेस है और थोड़ी साइज में भी बड़ी हो जाती है, ठीक है, उसे एपिडर्मिस कहा जाता है। अब बात करें स्टोरेज जोन की, क्लोजली पैक्ड पैरेन्काइमेटस टिश्यू है, हम पहले ही दिखा चुके हैं डायग्राम में, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट एब्सेंट होता है, स्टोरेज टिश्यू है, store water and reserve food material किसकी फॉर्म में, स्टार्च की फॉर्म में, लोअर एपिडर्मिस सेल, राइजोइड और स्केल यहाँ से डेवलप होंगे, ठीक है। अगर हम बात करें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की Riccia के अंदर, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन तो जो एपिकल नोज थी ना वहाँ से भी बन जाएगा, ट्यूबर से भी बन जाएंगे, बहुत सारे मेथड है। बट अब हम बात करते हैं मेनली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। इसके पास क्या होते हैं, well developed sex organ, multi cellular होते हैं इसके सेक्स ऑर्गन, जबकि अभी तक जो एल्गी थी ना उसके अंदर सेक्स ऑर्गन क्या थे, यूनिसेलुलर थे, नॉन जैकेटेड थे, बट इसके अंदर मल्टी सेलुलर और जैकेटेड है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड सेपरेट सेक्स ऑर्गन जो होता है Riccia के अंदर सेपरेट होता है, मेल सेक्स ऑर्गन अलग होता है, फीमेल सेक्स ऑर्गन अलग अलग होता है। जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है उसे हम एंथ्रीडियम कहते हैं, जिसके अंदर एंथ्रोजोइड्स बनते हैं गैमेट, और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है उसे आर्केगोनियम कहते हैं। गैमेट वहाँ पर कौन सा होता है, ओवम। सेक्स ऑर्गन किस में प्रेजेंट होते हैं, जो उसका डोर्सल रीजन था ना वहाँ पर मिड डोर्सल ग्रूव था, उसके अंदर होते हैं। फिर बात आती है एंथ्रीडियम की, ठीक है। एंथ्रीडियम क्या होता है, मेल सेक्स ऑर्गन, ये देखेंगे, ये वाला है हमारा एंथ्रीडियम। इसके अंदर यहाँ क्या है, ये एंड्रोसाइट मदर सेल है जो हमारा क्या बनाएगी, एंथ्रोजोइड्स बनाएगी। ये हमारी फोटोसिंथेटिक फिलामेंट थी थैलस के अंदर, मिड डोर्सल ग्रूव के अंदर ही तो था ये, ठीक है। ये स्टॉक है जिससे वो अटैच होता है, गैमेटो, जो गैमेटोफिटिक थैलस है उससे अटैच होता है। ये हमारी पूरी एंथ्रीडियल कैविटी है, ठीक है। और जो ये पोर है ना, इसे हम क्या कहेंगे, ओस्टियोल कहेंगे। Consist of stalk and body. Antheridial किससे कंसिस्ट होता है, ये हमारी स्टॉक हो गई, ये हमारी बॉडी हो गई।
ठीक है, body is ovoid and pear shaped, बिल्कुल जो इसकी बॉडी है ओविड है या पियर शेप्ड ही तो है ये, कैसी है ये, पियर शेप्ड ही है। ठीक है, jacket layer and antheridial wall, इसके पास क्या है, जैकेट लेयर है और एंथ्रीडियल की ये जो वॉल, ये जो वॉल है ना, ये जैकेट लेयर ये वाली, ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही है। उसके बाद जो होती है enclose a mass of fertile, fertile cubical cell androcyte mother cell. Androcyte mother cell है वो डिवाइड करती है, दो एंड्रोसाइट बनाती है और स्पर्मेटिड बनते हैं। Numerous antherozoid and spermatozoids are formed in an antheridium. Ostiole क्या है, अभी मैंने बताया वो पोर था एंथ्रीडियल कैविटी का। एंथ्रोजोइड क्या होता है याद रखना, ब्रायोफाइट्स के अंदर जब हम एंथ्रोजोइड्स की बात करते हैं स्पर्म की, वो क्या होता है, बाई फ्लैज, बाई फ्लैजिलेट होता है। इसके अंदर फ्लैजिला होता है, दो फ्लैजिला होते हैं। क्यों होते हैं, क्योंकि ये पानी के थ्रू क्या करते हैं, स्वाइप करते हैं और जो फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है आर्केगोनियम, उसकी जो नेक सेल होती है, वेंटर होती है, उसके अंदर जाते हैं, पानी के थ्रू जाते हैं वो, इसलिए फर्टिलाइजेशन के लिए पानी की ज़रूरत होती है। ठीक है, फिर आती है आर्केगोनियम फीमेल सेक्स ऑर्गन। पर जैसे ये एंथ्रीडियल कैविटी में था वो आर्केगोनियम कैविटी में होगी। ठीक है, ये आर्केगोनियम का स्ट्रक्चर है। ठीक है, आउटर जो ऊपर ही ऊपर सेल होती है ना वो कवर सेल जिसे लीड सेल भी कहते हैं। उसके बाद नेक कैनाल सेल होती है, जो नीचे नीचे की सेल होती है वो वीसीसी वेंट्रल कैनाल सेल होती है। फिर उसके बाद ये पूरी जो कैविटी है ना इसे हम वेंटर कहते हैं। इसके अंदर हमारा फीमेल सेक्स गैमेट होता है, जो सॉरी जो हमारा गैमेट हो ना फीमेल गैमेट, उसे एग या ओवम कहा जाता है, वो यहाँ पर होता है। और ये स्टॉक के थ्रू गैमेटोफिटिक जो थैलस होता है उससे अटैच होती है। तो चलो हम इसके बारे में भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। जो archegonium present in archegonium cavity flask shaped होती है, वो हमने देखा था जो एंथ्रीडियम था वो पियर शेप था, ये फ्लास्क शेप होती है, made up of stalk venter and neck. बिल्कुल स्टॉक से बनी है, ये रहा इसका स्टॉक, ये वेंटर, ये neck. Venter is a broad and venter wall is one cell in thickness. बिल्कुल जो वेंटर की जो वॉल है आप यहाँ पर देखेंगे, वेंटर की जो वॉल है वो कैसी होती है, वन सेल होती है थिकनेस में। वेंटर एनक्लोज एक कैविटी जिसे वेंटर कैविटी कहा जाता है। ये जो कैविटी है ना, ये वाली, ये वाली जो कैविटी है, ये हमारी वेंटर कैविटी है। ठीक है, टू अनइक्वल सेल होती है वेंटर के अंदर, जो स्मॉलर होती है ना वो वेंटर कैनाल सेल होती है ये, और फिर ये हमारी यहाँ पर होती है दूसरी जो लार्ज और पोस्टीरियर सेल होती है ओवम या एग सेल होती है। नेक सेल किससे कंसिस्ट होती है, six vertical row of cell. जो नेक सेल होती है ना ये six vertical row of cell से कंसिस्ट होती है। टिप के ऊपर चार स्पेशलाइज सेल होते हैं जिसे हमने क्या कह दिया, कवर सेल या लिड सेल कह दिया।
अब आता है डाइसेंस ऑफ सेक्स ऑर्गन। कैसे सेक्स ऑर्गन का डाइसेंस होता है, क्या ज़रूरी होता है सबसे ज़्यादा? Water and moisture is necessary. Water क्या करेगा, जो एंथ्रीडियल कैविटी थी वहाँ पर एंटर करेगा। ये जो एंथ्रीडियल कैविटी थी ना, यहाँ पर ये ओस्टियोल है ना, ये जो ओपनिंग है, यहाँ से वाटर यहाँ एंटर करेगा, मॉइस्चर प्रोवाइड करेगा, ठीक है। अब वो एंटर हो गया तो इससे क्या हो गया, एंथ्रीडियम जो है वो ब्रस्ट हो जाएगा। इससे जो एंथ्रीडियम है वो ब्रस्ट हो जाएगा, फट जाएगा। और क्या हो गए, liberating antherozoid due to pressure created, जो एंथ्रोजोइड है वो बाहर निकल जाएंगे। फिर वो क्या करेंगे, एंथ्रोजोइड आर्किगोनियम तक रीच करेंगे, वहाँ पर मैच्योरिटी होगी, जो वेंट्रल कैनाल सेल थी और नेक कैनाल सेल थी वो डिसइंटीग्रेट हो जाएगी और डीजनरेट हो जाएगी टू फॉर्म म्यूसिलेज। जो ये वाली देखेंगे आप, अब एंथ्रोजोइड आ गया, यहाँ से वो जाएगा यहाँ पर, तो जो नेक कैनाल सेल थी और जो ये वेंट्रल कैनाल सेल थी वो क्या होगी, एक मिनट, अब आप देखिए एंथ्रोजोइड आ गया, वो आ गया भाई। अब यहाँ से जो यहाँ पर आया नेक कैनाल सेल है ना ये, और जो वेंट्रल कैनाल सेल है वो डिसइंटीग्रेट हो जाएगी, क्या बनाने के लिए, म्यूसिलेज बनाने के लिए, जिससे एंथ्रोजोइड यहाँ एंटर हो जाएगा और एग के साथ फ्यूज़ हो जाएगा, ठीक है। म्यूसिलेज क्या करेगी, अब्जॉर्ब करेगी more water and pressure created separated the lid cell. कैसे, अब एक मिनट रुकना, क्योंकि अब उसने क्या कर दिया, कौन सी सेल ने म्यूसिलेज बनाया, नेक कैनाल सेल और वेंट्रल कैनाल सेल ने म्यूसिलेज बना दिया। तो म्यूसिलेज क्या करेगी, अब वाटर को अब्जॉर्ब करेगी, ठीक है, और प्रेशर क्रिएट होएगा जिससे जो लिड सेल थी ना वो सेपरेट हो जाएगी। लिड सेल यहाँ थी, ऊपर की जो क्लोजिंग थी, कवर सेल, नाम ये है कवर सेल, उसने कवर कर रखा है, वो क्या करेगी, सेपरेट हो जाएगी, ये वाली कवर सेल सेपरेट हो जाएगी, ठीक है। फिर इससे क्या आएगा, स्पर्म रीच कर जाएगा एग तक। फिर आता है फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, सीधी सी बात है, स्पर्म और एग मिल जाएंगे तो क्या होगा, फ्यूज़न, जाइगोट बन जाएगा। फर्स्ट सेल है स्पोरोफिटिक जनरेशन की, क्योंकि क्यों है फर्स्ट सेल, क्योंकि टू एन स्ट्रक्चर है भाई, ठीक है, जिससे क्या होगा, कहाँ पर आएगा जाइगोट, बना कहाँ, इस वाली कैविटी के अंदर, वेंटर के अंदर, यहाँ पर एग के साथ फ्यूज़ हुआ, ठीक है, तो जाइगोट बन गया। जाइगोट डिवाइड करके एम्ब्रियो बनाएगा, डिवाइड यहीं पे डिवीज़न होता जाएगा, यहीं पे ही एम्ब्रियो बनेगा। तो एम्ब्रियो भी कहाँ एम्बेडेड होगा, इसी वेंटर कैविटी के अंदर, ठीक है। फिर एम्ब्रियो डिवाइड करता जाएगा, बहुत सारे डिवीज़न होंगे, फिर हमारे क्या बनाएगा, स्पोरोफाइट। अगर हम बात अगर हम बात करें Riccia की स्पोरोफाइट की, तो सिंपलेस्ट स्पोरोफाइट होता है Riccia का। ब्रायोफाइट जो हमारी डिवीज़न है उसके अंदर अगर हम बात करें जीनस Riccia की, तो सिंपलेस्ट स्पोरोफाइट होता है। क्यों? क्योंकि इसके स्पोरोफाइट में क्या होता है, फोटोसीता एब्सेंट होता है। इसके स्पोरोफाइट में सिर्फ कैप्सूल होता है या स्पोर सैक भी कह देते हैं, ये वाला होता है इसका स्पोरोफाइट। आप यहाँ पर देखेंगे सिर्फ एक सैक है, ठीक है, कैप्सूल है, इसके अंदर फोटोसीटा एब्सेंट है, ठीक है। वेंट्रल वॉल थी ना जो ये वाली, ये वाली जो हमारी वेंटर की वॉल थी, इसने क्या किया, डिवाइड करेगी एंटीक्लिनली, एंटीक्लिनली और periclinally to form two layered calyptra. Calyptra बना देगी। यहाँ पर देख रहे हैं आप कैलिप्ट्रा है, कैलिप्ट्रा बना दिया इसने। कहाँ बना दिया? ये तो क्या था, एम्ब्रियो बन गया था ना यहाँ पर, इसने क्या किया, कैलिप्ट्रा बना दिया। किसने बनाया कैलिप्ट्रा? हमने क्वेश्चन भी पढ़ा था, आर्किगोनियम का जो पोस्टीरियर पार्ट होता है वो कवरिंग बना देता है कैलिप्ट्रा की। फिर उसके बाद जाइगोट डिवाइड रैपिडली, रिपीटेडली डिवाइड करता है, formation of outer and inner cell. सीधी सी बात है, जाइगोट में डिवीजन होगा, पेरिक्लिनल ट्रांसफर डिवीजन होता जाएगा तो बहुत सारी सेल बनती जाएगी, ठीक है। सेल बनने के बाद क्या होगा, जो आउटर सेल होगी और इनर सेल होगी, आउटर सेल एम्फीथीशियम होगी और इनर सेल एंडोथीशियम होगी। जो आउटर एम्फीथीशियम है वो क्या बनाएगी, सिंगल लेयर बनाएगी कैप्सूल की, और जो इनर एंडोथीशियम है वो स्पोरोजिनस टिश्यू बनाएगी, जिससे क्या होगा, स्पोरोजिनस टिश्यू आगे डिवाइड करके स्पोर मदर सेल बनाएंगे, स्पो-, स्पोर मदर सेल से क्या होगा, स्पोर बनेंगे, ठीक है, टेट्राड बनेंगे और नर्स सेल बनाएंगे, जो क्या करते हैं, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। तो अब समझ में आ गई, जो ये स्पोर टेट्राड बन गए और ये कैप्सूल वॉल है, जो कैप्सूल वॉल कैसे बनी, कैप्सूल की वॉल किसने बनाया, कैलिप्ट्रा के अंदर है कैप्सूल की वॉल, कैप्सूल की वॉल बनाया एम्फीथीशियम ने, और जो एंडोथीशियम था उसने क्या बनाया, स्पोर मदर सेल। तो ये था हमारा Riccia. अगर कोई भी डाउट हो या कुछ भी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और मैं उस पर भी वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। Thank you so much.